गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Satyam चौहान और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel food and petals with Satyam में। सो फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक कास्ट आयरन का तवा है। हमारे सभी के घरों में तवे होते हैं, किसी के पास लोहे का होता है और किसी के पास ये कास्ट आयरन वाला। तो इसको गंदगी को छुड़ाने का जो सबसे अच्छा तरीका मुझे लगा वो मैं आपको शेयर करती हूँ। इस तवे को मैंने गैस पर गर्म करने के लिए रखा, पंद्रह से बीस मिनट फुल फ्लेम पर रखा है इसको, और गिलास की हेल्प से इसकी पूरी गंदगी साइड से निकाल ली है। यहाँ मैंने अपनी मेड की हेल्प ली है क्योंकि ये तवा बहुत गर्म है और थोड़ी प्रॉब्लम मुझे भी हो रही है और इसको भी हो रही है, हम दोनों मिलके ये साफ कर रहे हैं। इस तरह से ये तवे की सारी गंदगी निकाल लेंगे हम अच्छे से। और चूंकि ये कास्ट आयरन का तवा है तो इस पर हम पत्थर से या ईंट से घिसाई नहीं कर सकते क्योंकि इसकी नेचुरल जो परत होती है वो हट जाती है। कास्ट आयरन के तवे जो होते हैं वो नॉन स्टिक का काम भी करते हैं, तो इनको साफ करने के लिए थोड़ा सा सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है। ये इस तरह से सारी गंदगी निकालने के बाद इस पे हम थोड़ा सा वॉशिंग पाउडर डाला है मैंने, और इससे जो लोहे वाला जूना होता है इससे थोड़ा सा हल्के हाथ से इसको रगड़ेंगे। ये देखिए, इस तरह से आप अब होली दिवाली का इंतजार ना करके कभी भी अपने तवे को साफ करें और बहुत सही रहता है ये तरीका। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करें। Thank you.